हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी। चलिए इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Class 3 की worksheet number 47B, जो कि 16 अगस्त 2021 की worksheet है और आज का सब्जेक्ट है EVS। यहाँ पे आप अपना नाम लिखेंगे और यहाँ पे आप अपने टीचर का नाम लिखेंगे। तो चलिए हम अपनी worksheet स्टार्ट करते हैं। नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा है कि आप सभी स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। प्यारे बच्चों, सड़क पर चलते समय या फिर यात्रा करते समय हमें बहुत सावधानी बरतने की आवश्यकता होती है। हमें सड़क पर अपनी सुरक्षा के लिए यातायात के नियमों का पालन करना चाहिए। इन नियमों के पालन से बहुत सी दुर्घटनाओं को रोका जा सकता है। तो प्यारे बच्चों, आज हम सड़क सुरक्षा से संबंधित कुछ नियमों और सावधानियों को जानेंगे। तो पहला प्रश्न है, बच्चों, कविता के माध्यम से सड़क सुरक्षा के नियमों के बारे में आपको नीचे बताया गया है। कविता को ध्यानपूर्वक पढ़िए और पूछे गए प्रश्नों के उत्तर अपनी कॉपी में लिखिए। तो चलिए सबसे पहले हम कविता पढ़ते हैं। टिमटिम करती हरी पीली लाल ट्रैफिक लाइट, सड़क पर देखो लेफ्ट एंड राइट। कार में सीट बेल्ट ज़रूर लगाना, हेलमेट पहनकर ही स्कूटर चलाना। अगर गाड़ी जो तेज़ चलाई, ट्रैफिक पुलिस पकड़ लेगी मेरे भाई। जेब्रा क्रॉसिंग से ही सड़क पार करना, सड़क पर फ़ोन का उपयोग मत करना। अब यहाँ पे कविता दे रखी थी, इसके आधार पे हमें कुछ यहाँ पे प्रश्न दे रखे हैं जिनके उत्तर अब हमें लिखने हैं। पहला है, ट्रैफिक लाइट में कौन-कौन से तीन रंग होते हैं? तो उसमें होते हैं पहला हरा, दूसरा लाल और तीसरा है पीला। देखो ये रही ट्रैफिक लाइट, ये है लाल रंग, ये है पीला रंग और ये है हरा रंग। ठीक है, अब देखो हमें दूसरा प्रश्न पूछा है, कार चलाने से पहले क्या लगाना ज़रूरी होता है? तो कार चलाने से पहले हमें सीट बेल्ट लगाना ज़रूरी होता है। तीसरा प्रश्न है, गाड़ी तेज़ चलाने पर कौन हमें पकड़ सकता है? तो गाड़ी अगर हम तेज़ चलाएंगे तो हमें ट्रैफिक पुलिस पकड़ सकती है। चौथा है, सड़क पर चलते समय हमें किसका उपयोग नहीं करना चाहिए? तो सड़क पर चलते समय हमें फ़ोन का उपयोग नहीं करना चाहिए। ठीक है, सारे प्रश्न हो गए। अब हम देखते हैं दूसरा प्रश्न। बच्चों, क्या आप जानते हैं कि सड़क के भी अलग-अलग हिस्से होते हैं और सड़क के प्रत्येक हिस्से का अपना एक कार्य होता है। आपको सड़क सुरक्षा से संबंधित कुछ चित्र नीचे दिए गए हैं। संकेत बॉक्स की सहायता से इन्हें पहचान कर अपनी कॉपी में इनका नाम लिखिए। जैसे पहला देखो ट्रैफिक लाइट आपको कहाँ नज़र आ रही है? तो ये है ट्रैफिक लाइट, इसके नीचे आप लिखेंगे ट्रैफिक लाइट। दूसरा है स्पीड ब्रेकर, यानी सड़क के ऊपर कुछ ऐसे ऊंची ऊंची सी चीज़ें बना दी जाती हैं जो स्पीड को, हमारे गाड़ियों की स्पीड को कम कर देता है, तो स्पीड ब्रेकर ये है। फिर है फुटपाथ, तो फुटपाथ कहाँ पे है? ये रही फुटपाथ। फिर है ट्रैफिक कोन, तो आपने सड़क पे कोन जैसे कुछ रखे हुए देखे होंगे, देखिए यहाँ पे हैं ये, ये ऑरेंज और वाइट कलर के होते हैं। नेक्स्ट है जेब्रा क्रॉसिंग। जेब्रा क्रॉसिंग आप सबने देखी होगी और सड़क पास पार करते वक्त हमें जेब्रा क्रॉसिंग का ही इस्तेमाल करना होता है। तो समझ में आ गया। पहला क्या है, आप इसके नीचे लिखेंगे जेब्रा क्रॉसिंग, ठीक है। दूसरा क्या है, यहाँ पे आप लिखेंगे ट्रैफिक आगे कोन, ठीक है। इसके नीचे आप क्या लिखेंगे, ये क्या है, ये है ट्रैफिक लाइट, ठीक है। Traffic cone, traffic light, zebra crossing, ये हो गया। इसके बाद चौथा है, इस पे आप लिखेंगे स्पीड ब्रेकर और अंत में लास्ट में ये क्या है, ये है फुट पाथ, ठीक है। इसके बाद अब हम देखते हैं तीसरा प्रश्न। बच्चों, तीन बत्तियों का पालन करना यातायात का सबसे ज़रूरी नियम है। आइए अब हम इन बत्तियों के बारे में जानते हैं। नीचे आपको तीनों बत्तियां दर्शाई गई हैं। इन बत्तियों के रंग के साथ दिए गए वाक्यों को पूरा करके अपनी कॉपी में लिखिए। हमें इन संकेत बॉक्स ये दे रखा है, आगे बढ़ना, तैयार होना, रुकना। तो पहले में है लाल बत्ती होते ही रुक जाओ, पीली बत्ती पर तैयार हो जाओ और हरी बत्ती बत्ती होते ही क्या करना है, आगे बढ़ जाओ, ठीक है। तो ये थी हमारी आज की EVS की worksheet जो हमने तीनों प्रश्न हल कर लिए हैं। पर इसके बाद हमें एक एक्टिविटी दे रखी है। घर में उपलब्ध गत्तों या कागज़ों की सहायता से ट्रैफिक लाइट का मॉडल बनाएं और अपने टीचर के साथ साझा करें। तो यहाँ देखिए ये ट्रैफिक लाइट बना हुआ है, आपको ऐसा कुछ बनाना है गत्तों की सहायता से या कागज़ की सहायता से, ठीक है। और उसकी पिक्चर्स अपने टीचर के साथ शेयर करनी है। और आपके पेरेंट्स के लिए यहाँ पे सजेशन है कि उपरोक्त गतिविधि को करने में बच्चों की आप सभी सहायता करेंगे। तो I hope आपको ये worksheet अच्छे से समझ में आ गई होगी। Thank you.